राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो संस्थापक थे डॉक्टर केशव बलीराम हेडगेवार, वो नागपुर के थे और अपने पढ़ाई के काल में तो कलकत्ता में उन्होंने मेडिकल में पढ़ाई की, उस समय के एलोपैथिक डॉक्टर बन गए थे वो। और आने के बाद उन्होंने नागपुर में बहुत सारे सामाजिक संस्थाओं के साथ काम किया उस समय, और कांग्रेस के भी वो सक्रिय कार्यकर्ता, आज की नहीं, उस समय की कांग्रेस, राष्ट्रीय आंदोलन की कांग्रेस, और उस समय के बहुत सक्रिय कार्यकर्ता थे और उन्होंने बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के सामाजिक काम किए। सामाजिक काम करते करते उन्होंने एक समय बहुत आंदोलनों में गए, जेल में गए, एक सक्रिय कार्यकर्ता थे। परंतु वो काम करते करते ही उन्होंने 1925 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की। संघ की स्थापना की और स्थापना करने के कुछ सालों बाद 1937 में पूज्य महात्मा गांधी जी वर्धा आए थे। वर्धा के पास आज बापू कुटी है, वहां सेवाग्राम है। सेवाग्राम में ही एक संघ का शिविर लगा हुआ था, वहां पर वो आए हुए थे और उनको पता चला कि संघ का शिविर है, वो संघ शिविर देखने चले गए। संघ शिविर देखा, मैं उसके विस्तार में नहीं जाऊंगा। और उस समय डॉक्टर हेडगेवार जी नहीं थे, शाम को वो डॉक्टर जी से मिले। डॉक्टर जी उनको खुद मिलने गए, उनके जहां वो ठहरे थे, और उन दोनों की चर्चा हुई। चर्चा हुई तो उन्होंने कई सारे विषयों को उन्होंने पूछा और उस पूछने में उन्होंने एक बात उनसे पूछी कि आपका काम तो बहुत अच्छा है, लेकिन ये काम आप कांग्रेस के कार्यकर्ता है तो ये काम आप कांग्रेस में रहकर क्यों नहीं करते? ये प्रश्न उन्होंने पूछा। डॉक्टर जी ने उनको जवाब दिया कि जो राजनीति का जो स्वरूप है उसमें आप लोग सारी बातों के आगे पीछे राजनीति करते हैं। राजनीति देश की स्वतंत्रता के लिए आवश्यक भी है और उसके लिए हम आपके साथ हैं, परंतु देश को, देश आगे अगर सक्षम बनना है तो वो किसी एक संगठन, किसी एक नेता पर निर्भर रह के आगे नहीं जा सकता। और इसीलिए बड़े-बड़े काम करने के लिए, असामान्य काम करने के लिए केवल बड़े-बड़े लोगों की जरूरत नहीं है। तो देश का सामान्य व्यक्ति जब किसी पर निर्भर न रहते हुए 24/7 365 डेज देश के बारे में सोचेगा, देश के, देश के लिए अनुकूल जैसा है समाज के लिए वैसा रहेगा, वैसा जिएगा और रोज देश के लिए कुछ करेगा, ऐसे सामान्य लोगों की देश को जरूरत है। इसी से देश लंबे समय तक आगे चलता रहेगा।
और इसलिए उन्होंने एक वाक्य कहा कि बड़े-बड़े असामान्य काम करने के लिए असामान्य बड़े-बड़े लोगों पर निर्भर रहने की जरूरत नहीं, तो सामान्य लोग भी संगठित होकर असामान्य काम कर सकते हैं। सामान्य लोग भी संगठित होकर असामान्य काम कर सकते हैं, बहुत अनप्रेसिडेंटेड काम कर सकते हैं। और इसके लिए ऐसे लोग जिनके मन में ये शुद्ध भाव हो, उनको एक साथ होकर अपने-अपने तरीके से काम को आगे बढ़ाते रहना पड़ेगा।